कैदियों को ले जा रहे पुलिस गाड़ी में अनियंत्रित फ्रक्त ने मारी टक्कर एक कैदी की मौत एक कैदी सहित कई पुलिस कर्मी धी घायल बड़ी खबर रोहतास जिला के बिक्रम गंज अनुमंदल क्षेत्र के संज्धॉली से है जहां एक अनियंत्रित फ्रक्त ने कैदियों को ले जा रहे पुलिस गाड़ी में टक्कर मार दी जिसने राकेश गुपता नामत कैदी की हाधसे में मौत हो गई वो और दूसरा कैदी जय प्रकाश गुपता घायल हो गया दावत खाना की पुलिस ने कर भवई गाव से 295 कार्टून अंग्रेजी शराब बरामद होने के मामले में इन लोगों को पकड़ा था तथा उनका कोविक जाच कराकर बिक्रम गंज के जेल में पहुँचाया जा रहा था इसी दौरान स जोली के पास मियंत्रक से दूर घटना हो गई इस हादसे में जखनी सभी लोगों को बिक्रम गंज के निजी अस्पताल में भरती कराया गया है जखनी लोगों में दावत खाना के सिपाही कुलदीव कुमार, अमित कुमार, शिव नारायन सिंग तथा चौकीदार सिंग है, हादसे के बाद परिजनों में हताशा है